हसीना मलिक तेज, तर्रार, ओशियार पिछले दो बार तो तुमने किसी तरह से हमारे कहर से लोगों को बचा लिया लेकिन इस बार त्योहार के मौके पर हम तुम्हारे शहर लखनाओ में है और इस बार तुम्हारे शेहर लखनाओ में ऐसा कहर मर पाएंगे कि सिर्फ लखनाओ नहीं, पूरा उत्तर प्रदेश हिल जाएगा. तो इस बार तुम्हारे शेहर में देवी मा के कृपा से ऐसी जगा चूरी करेंगे कि सोचती रह जाओगी. अरे बाच्छा वो हसीना मलीक है, उर्त परिंदों के पर गिन सकती हैं, हम तो फिर भी मामूली चोर है, क्यों हसीना मलीक? अब तो तुम जान गई होगी कि हम तुम्हारी पुलिस लाइन के सबसे बड़े पंडाल में रखे सबसे किम्ति डायमंड आबा को चुराने वाले हैं. का? वो भी सबकी आखों के सामने हैं, तो रोक सको तो रोक लो, ऐसे चो हसीना मलेक हम आ रहे हैं. मैडम सिर्ण ये ठीक है, सबने सब कुछ सुन लिया है, सब को पता है लखनों में क्या होने वाला है, हमारे पास बरबाद करने के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं होना चाहिए, हम लखनों में चोरी नहीं होने देंगे, क्लियर? मैडम सिर्ण ये देश के हर कोने में जाके चोरियां किया, लेकिन अर्च तक पकड़ नहीं ही गए और पकड़ इसले नहीं घए क्योंकि आज तक उत्तर परतेश नहीं घ। इन्होंने एक मात्र आखरी मिस्टेक किये अपनी लाइफ का उत्तर प्रदेश में आखे क्योंकि यहां से तो वो सीधा अंज्राम तक ही पोचेंगे बिल्बू सही मैडम सर, हम बहुत जल्द उन्हें पकड़ेंगे और सीधा जेल के अंदर डालेंगे पकड़ेंगे इस बार तो उन्हें पकड़ के रहेंगे संतोशर्मा यह जो आभा नाम का हीरा है यह कौन से पंडाल में लगा है पुलिस लाइन का मैदान मैडम सर और यह जो इवेंट है यह नाराइनी देवी जुएलर स्पॉंसर करें तो तयारियां भी बड़े लेविल पे हो रही है जी माडम सर इस बार पुलिस लाइन के नवरात्री महोच्साओं में यह जो आभा नाम का हीरा है यह मुख्य आकर्शन है जिसको नाराइनी देवी जुएलर्स जो हैं लोग माता के चरण में रखवाया है पूजा के लिए इसलिए माडम सर हेड़कोर्टर से इस पंडाल की सुरक्षा वेवस्था के लिए विशेश आदेश पारेत हुए हैं हम सबका ड्यूटी वाई लगा है माडम सर यह बहु मुले हीरा आभा की सुरक्षा के लिए चीक है बिलू को बुलाई चोर को पकड़ने में सबसे अच्छा चोरी कामाता है ओ माई गाद मुझे लगाता कि आजकल के चोर और चोरिया ऑनलाइन हो गए लेकिन नहीं कुछ-कुछ चोर है जो अपनी चोरी की कमाई मेहनत की कमाई खा रहे है पहरे रहे डेड़ फुट का सफाचट दार्शनिक इंसन ए खोल और अनुभल से बताओ ना यार एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस से बताओ ना यार कि का हुआ है तो मेरा चोरी के वल्ड का जो एक्सपीरियंस है 20 साल का उसको मद्दे नजर रखते हुए इनकी जो ताकत है वही कमजोरी है क्या मतलब? मतलब जब ये साथ है तब खास है अलग है तो बकवास है मतलब एक साथ है तो कुछ भी कर सकते है अलग-अलग है तो कुछ भी नहीं कर सकते मतलब अलग-अलग होकर वो मुंखडी भी छील नहीं सकते ओके, इसका मतलब जब ये दोनों नवरात्री के बंडाल में इस चोरी को अंजाम देने आएंगे, हमें इस बात का ध्यान रखना है कि वो दोनों साथ में ना हो। पर मैडम साथ ये कैसे होगा, उम दोनों को अलग आने पे कैसे मजबूर कर सकते हैं हम। हम उनके बारे में कुछ जानते भी तो नहीं है। तजुर्बा कहता है हमारा, कि अकलमंद को सच्चाई से, घमंडी को चापलूसी से और चोर को चतुराई से ही हराय जा सकता है। एक काम कीजे, शहर के हर गली कोने में ये पोस्टर लगवाईए, ये अफवा पहलाईए, ये न्यूस पहुचाईए कि बेगम और बादशा से इंप्रेस होकर कई सारे चोर उनी के तरीके को कौपी कर रहे हैं, नवरात्री के पंडाल में जाकर चोरी कर रहे हैं और काम देने की खोशिश कर रहे हैं, क्लियर? बढ़ी है माडम सर, ऐसे तो कि भी असली बेगम बादशाह, पुलिस और पब्लिक की डर से, पुलिस लंकी इस पंडाल तक पहुच ही नहीं पाएंगे एक साथ, एक पंथ दो काज हो रहेगा माडम सर, पब्लिक का भी डर, पुल यह हमारे आकरी चोरी है ना बादशाह, इसके बाद हम शादी करके सेटल हो जाएंगे ना, तुमने प्रोमिस किया था, अपना बादा मत तोड़ना, यार अफकॉस बेभी, यही प्लान है, पता है क्या गरने माले है, यह आकरी हांथ मारेंगे, अपना फ्यूचर से, फिर बड़ी आप पहाड़ों जाके अपना घर लेंगे, और वहाँ पर सिर्फ हम तीन रहेंगे, तुम, मैं, हमारा प्यार, वाई लव यू, अच्छलो चलो, अभी ताजा खबरे सुनते हमारे बारे, आओ, बेगम और बादशा नाम के नामी चोरों के नाम पर फरजे चोरों क कारणा में अब बढ़ते ही जा रहे हैं, बेगम और बादशा के नाम पर ये चोर जोडियां बनाकर नवरासली के पांडालों में घुस रहे हैं और चोरों को अन्जाम दे रहे हैं, पुलिस की थरपकन अप्तेज हो गई है और ऐसी चोर जोडियां दोजाना पकड़ी जा पर पकड़े जाने के बाद ये चोर जोडियां अपना नाम बेगम और बाश्या बता रहे हैं, अरे वा, मुझे तो पता ही नहीं है कि हम चोरों के लिए ब्रैंड बन गए, अरे हम सेलिब्रिटी बन गए, सेलिब्रिटी अरे, नहीं यार, पुरा खराब हो गया, अब इस इस शेहर में जितने नवरात्री इवेंट हैं और जितने पंडाल हैं, वहां पर पुलिस और चोकन नी हो जाएगी, और वहां पर जितने कपल आने वाले होंगे, सब के उपर नज़र रखेगी, और हम जोडि में गये तो हमारे उपर भी नज़र रखेगी, अब इसी चक्क करेंगे ये से चोरी करेंगे बोलों महाष्यरा वाली की? नहीं! चाचिय दरुबार की? नहीं! आईए सब लोग महाष्य वाली रिची आईए वेलकम टो लखनौ। बहुत अच्छा लगा कि आप इतने शॉर्ट नोटिस पर हमारी मदद के लिए यहां आ गए। थांकी सो माच। आम ग्लाड कि आपने मदद के लिए मुझे बुलाया। चली अंदर चली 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 करिश मसिंग आप हमारी बात ध्यान से सुनीए। संतो शर्मा और अदिधी हमारे साथ में गेट पर रहेंगे। आने जाने वाले हर इंसान को चेक करेंगे। ठीक है। आप जो हैं... ये रही मैडम। एक मुनिट। वाओ, हेलो, असीना जी, आपने तो कमाल का इंतिजाम किया है। बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे मैंने सुनाया है कि आपका साथ देने के लिए मुंबई पुलिस से भी कोई आ रहा है। जी हाँ, अदेदी नाम की एक ओफिसर है, फिलहाल, सीसी टीवी रूम में थोड़ी दर में आती होंगी। आप देखिएगा, लखनव पुलिस, मुंबई पुलिस और हम सब मिलके उन चोरों को पकड़ेंगे, तो निगोड़े बदमास चोर ज़रूर पकड़े जाएंगे। बिलकुल सोने का कलश लेके भागे हैं वो चोर। देखना, यह दक्षेग जोशुपुरा उन्हें छोड़ेगा नहीं, मैं शवबत लेता हूँ। अगर मैं कलश लिए भिना गया, तो मैं सोसाइटी के सेकेटरी पत से जाथ पत्र देढ़ूंगा। का। आप लोगों के होते, ऐसा होगा नहीं। हाँ मैडम जी, मेरी बेटी का नौलग कहार लेके भाग गए यह दोनों कंब कच्चोर। मेरी बेटी के सेसुराल की तरह से आया था यहार। मेरी बेटी का यहार वापस पाने में आप मेरी हल्प कर दीजिए, देखिए देखिए आप बिल्कुल भी टैंशन मत लीजे। आल मेक शूर कि आपकी बेटी का हार आपको वापस मिल जाए। बस आप लोग इस तरह से इन दोनों चोर को पकड़ने में हमारी मतद कीजिए। ठीक है। पर अमी। अल्दे बेस्ट, अल्दे बेस्ट, जी। मैडम सर। आपको जो है, मॉनिटर करना है, जितनी भी आने जाने वाली लोग है, उन सब कोच्छे से चेक कीजिए। कोई भी suspicious लगता है, तुरंथ हमें बताईए। आप जा सकती है। मैडम सर आपने हमें नहीं बताया, हमें क्या करना है। चीटा चातुरवेदी, हमने तुमको जो बतायथा पुछपा जी को समझादो माञ़मी तम 시ए शफू इसको म कीज़े ताक पर, प्लीज इनमों कॉर ताहिए अच या आ प्रमकषए अच चा आओ सब थीक है न, कुछ गणवर्द तौहुं लग रही हे जीरे माञ़मी उझा ंचे लग रही है माञ़मी तौह यह कौन है? कुल्षपार? हम, ठीक है, चलिए. आप सब के कॉस्टुम्स बिल्कुल परफेक्ट हैं. पता है ना क्या करना है? पंदाल में जितना भी लोग है ना, सब परक्दमाई से पूरा नजर गड़ाए रखना है, ध्यान देना उन लोग परना नहीं, माता की मूर्ती के आके जो आभा नाम का हीरा रखा है, उस पर नजर रखने हैं, तो सेरे पुलिस में बरती किया तुम्स एक सेकिंड के लिए उस पर से नजर नहीं हटनी चाहिए, और अगर कोई भी संदिक्त इंसान आपको अगर लगे तुरंत हमें बताए, क्लियर? जी मादम सार, मगर मादम से एक बात पूछे हम, आपको नहीं लगता कि यह गुत्ता बन्ना हमारे प्रतिभा से में नहीं खाता, हमें छोटासा प्यारासा खरगोश होना चाहिए, माँ कैसी? पास, पास, पुस्पाजी, पास. होगे आप सब का? हम यहां काम करना है, ओके? प्लीज, जाएए यहां से. जी, मादम से. आई, आई, आई. अच्छ वाम ग्रूप में, वरना कपल को देके किसी को भी शक हो जाता है कि कही हम ही भो भी बेगम पाशाली चौड जोडी तो नहीं है. बिलकुल. देखनी रहे, कोई भी जोडी में नहीं दिख रहा है. जब ही लोग यह आतो अपेले जा रहे हैं, आपर ग्रूप में जा और ये भी देख रही हूं कि उन लोगों ने उन सब को यहां बुलाया है, जिनके यहां हमने पहले चोरियां की हैं, और यह नहीं जानते हैं, कि अतना आसान नहीं हम तक पहुंचना है, हम बेगम बाद्शा हैं, हमेशा सबसे दो कदम आगे ही रहते हैं. समल के, अरे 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 भाई साब, हमारा सिक्सेंस यह क्यों कह रहा है, कि इन दोनों में कुछ ना कुछ गडबर जरूर है. संकु अभी जो वो एक लड़का काला चिश्मा पेंकर और उसके हाथ में चड़ी है, उसका तुमना आइडी चेक ही है? जी मादम, सबकी आइडी अच्छे से चेक हो रही है, ठीक है, अलर्ट रहना होगा है, यहां से हम लोगों को अलग अलग रहना होगा है, साथ में रहे देख के चल ले, नहीं तो इसको जूम करो, जूम करो, चल्दी करो मादम जी, मैंने अभी-अभी एक वो दिव्यांग व्यक्ति को देखा, बड़ आम वेरी शूर जी कि वो दिव्यांग नहीं है इंफाक्ट मुझे तो लगता है जी, कि वही चोड है है जी, अच्छा, अब कहा देखा? जी, एक दिव्यांग व्यक्ति को हमने जात वे देखा, उसके, उसके आख पे काला चश्मा था और उसके हाथ में एक छड़ी थी हमें उस पर शक हुआ तो हमने उसका पीछा किया पीछी की तरफ गया लेकिन पीछे कोई नहीं था इस भीड में बेगम और बाच्छा कौन है ये पता लगाना बहुत मुश्किल है वो हर्कत करेंगे तब हम उने पकड़ सकते हैं सब लोग अलर्ट पर रहे हैं जी, नजर रखिये हर जग़ा जी पुषपजी नजर आवा हीरा पर ही रहे, नजर हटी तुर घटना घटी और ससुर भीगम बाच्छा यहीं कहीं घात लगाया हुए होंगे हीरे के चक्कर में भाई और बैनो, नाराणी देवी जलर्स के सोजने से ना सिर्फ इस पूरे कारेकरम का आयोजन किया गया है बल्कि इसे और भी यादकार और बहतरीन मलाने के लिए एक बहुत ही उतक्रिष्ट और प्रती भावान निर्ट अंगना को भी आमंत्वित किया गया है तो बंबई से आज की सभवे संध्या के लिए हमारे वीच पधारी हैं मश्हून निर्ट अंगना जोजन को बैद भी आज़े हैं मैं यह निर्ट अंगना मैं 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 इसे क्या हुआ पुष पज पुष पजय काम दी थी ना अ अंचर नहीं होपाया मतला क्या हिरा चोरी हो गया मैडम से अब तो ट्याक पत्र देना ही पड़ेगा कैसे हुआ ये सब? मैडम सर अमको लगता है ये वही दिव्यांग आत्मी है जो अंदर गुसा था अंदर गया लेकिन अंदर से बहार नहीं आया है और जब भार आया है तो अंको लगता है वह एक डॉगी का गेटप लेके भार आया माडम सर गेटाप? हाँ, एक मनट पुष्पाजी हम आपके बसाये थे ना आपको तो बोले थे हम की इसे जाके हीरा कख्या रखिया पसने ली बोले थे ने, ने, हमें तो कुछ नहीं पता, हम तो यह नाच कर रहे थे ना माडम सर इसका मतलब इसका मतलब ओके, चीके, शांत रहे, अब भी कुछ में बगड़ा है पुष्पाजी, आक्टिं करने के लिए तयार हो जाए बताए माडम सर, हम यह और क्या करना है ऐसी बैसी आक्टिंग नहीं करने, जब हम आपको कहेंगे भागे तब आपको भागना है, हम आपको गोली मारेंगे और आप मर्मी की आक्टिंग करेंगे सुनिये सब लोग ध्यान चे, सुनिये वो जो दो चोर थे बेगम और बाद्शा जिन्होंने ही हीरा चुराया है उसमें से मेन आदमी को हमने पकड़ लिया है कही है चोर चला अब तुम्हें जेल के अवा के लाते है आगे, आगे क्यां आगे आगे नहीं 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 गोली मेच चलाना प्लीज गोली मेच चलाना पाट्षा हा भाई, बेगम कुष्पती, थैंक्यू कुष्पा? जी हां, हमारी कॉंस्टिबल अब आप ये बताईए कि आपका असली बाट्शा कहा है वहाँ है बाद्शाह? यहाँ है बाद्शाह बिना बेगम किस काम की और बेगम बिना बाद्शाह किस काम का इज़र आओ बाद्शाह हमारी शादी होगी हमारी शादी जरूर होगी आज वक्त हमारे साथ नहीं है लेकिन हम दोनों तो साथ हैं न हालात ने हमें चोर बनाया और हालात ही हमारी शादी करवाएंगे हमारी शादी जरूर होगी और मैडम, हम यह चोरी चाकारी नहीं करना चाहते थे, बस लाइफ से कुछ एक्स्ट्रा मांग बैठे और एक्स्ट्रा मांगने के चक्कर में एक्स्ट्रा ओर्डिनरी चोर बन गे कि शॉर्टकट से तो ढंकी खिछडी तक नहीं बनती, तो लाइफ क्या बनेगी और जब यह बात समझ में आ रही है तो अमारी जोडी जा रही है मैं जेल नहीं जाओंगी कुछ बात नहीं मैडम, जेल से बाहर आएंगे एक नहीं कहानी लिखेंगे यह हमारे कहानी का अंत नहीं बलकि हमारे कहानी के शुरुवात है बड़े आये थे रूल ब्रेक करके जोरी करने और मैं तो हमेशे ही बोलता हूं रूल्स मतलब रूल्स, फॉल्स फॉल्स गो बेक तु स्कूल हमारा सोने का कलश का है ओए, मेरी बेटी कहार निकाल, निकाल नहीं नहीं आपसकी चिंता मात किजी तुनो सारी शादी वादी जेल में जाकर करना, चीता संदोष ले जावे ने लेके जावे ने चली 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 जेल में लिखायों नहीं, नहीं, नहीं अई, नहीं बड़ो मादम जी आमारा सामान अपने सामान की चिंता बिलकुल मत कीजे अल मेक शॉर कि आप सबको अपना सामान मिल जाए, ठीक है? पक्का? बिलकुल पक्का. ओके. चलिजी बाबाजी, थांक यू सो मच. वो कहता है न, अंध भला तो सब भला जी. और चोड भी पकड़े गया, और हमें हमारा सामान भी मिल जाएगा. हसीना जी, दिल से थांक यू. करिश्मा जी? जी. आपको भी दिल से थांक यू. इनफाइट आप सभी को दिल से थांक यू. आप सभी लोगों ने हमारे लिए इतना कुछ किया. आँ वैसे को मैं हैंडशेक करती हू. पर आज दिल कर रहा है कि आप सभी को सल्यूट करू जी. झाइब को सल्यूट में जी.